बीबीसी के दर्शकों को हमारा नमस्कार। मैं हूँ सर्वप्रिया सांगवान और मेरे साथ है रेहान फजल। हम एक और फिल्म आज लेकर आपके सामने हाजिर हैं। इसे फिल्म कहना, बल्कि फिल्म कहने से ज़्यादा बेहतर इसे एक सेंटिमेंट कहना ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि ऐसे, ऐसा देश जहाँ पे माँ को एक सेंटिमेंट माना जाता है, जहाँ पे माना जाता है कि माँ कभी अपने बच्चों का कुछ बुरा नहीं कर सकती, वहाँ पे एक ऐसी फिल्म बनाना, ऐसी फिल्म सोचना कि जहाँ पे माँ सही चीज़ के लिए अपने बेटे को ही गोली मार देती है। तो एक ऐसी फिल्म जो अपने टाइम से बहुत आगे की फिल्म थी, वो फिल्म है मदर इंडिया। यस, तो रेहान, सबसे पहले तो मदर इंडिया को नरगिस, जो इस फिल्म की, अ, अ, एक्टर थी, मेन लीड थी, उनको इसका मैग्नम ओपस क्यों माना जाता है उनकी, उनकी फिल्म के, अ, करियर का?
देखिए, मदर इंडिया नरगिस के जीवन की सर्वश्रेष्ठ फिल्म थी एक्टिंग के हिसाब से, हम्म। लोग सबको ही मानते हैं। और ये कहानी है एक यंग ब्राइड की जो पूरी ज़िंदगी संघर्ष करती है और फिर बूढ़ी होती है। और इसमें रोमांस है और इसमें जिसे कहा जाए ग्रिट और डिटर्मिनेशन है एक महिला का। और अंत में जैसा कि आपने कहा कि वो बिल्कुल नहीं हिचकिचाती है अपने बेटे को गोली मारने से भी। तो ये फिल्म है। और एक बार दिलीप कुमार से पूछा गया था कि आप नरगिस दत्त की तीन सर्वश्रेष्ठ फिल्में बताएं, तो उन्होंने कहा नंबर एक पर मदर इंडिया, नंबर दो पर मदर इंडिया और नंबर तीन पर मदर इंडिया। तो ये आ, उनका स्टेटमेंट था। इसका कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट भी पड़ा उनके करियर पर, क्योंकि ये फिल्म रिलीज होने के बाद उनके लिए इससे बड़ा करने के लिए कुछ रह नहीं गया। वो पूरी तरह से टाइपकास्ट हो गई। अब ये उनके लिए हर रोल जिसे कहते हैं छोटा होने लगा। 1988 में सुभाष झा इंडियन एक्सप्रेस के एक बहुत मशहूर संवाददाता हैं, उन्होंने एक लेख लिखा था। उन्होंने कहा था कि ये फिल्म नरगिस दत्त के लिए वही मुकाम रखती है जो मार्लिन ब्रांडो के लिए गॉडफादर थी या जूली एंड्रयूज के लिए the sound of the music थी। ये स्टेटस था इस फिल्म का। और नरगिस ने भी स्वीकार किया था कि इस ये फिल्म करने के बाद अब बहुत मुश्किल है कोई और रोल करना उनके लिए। और सबसे दिलचस्प बात ये थी कि जब उन्होंने ये फिल्म की सिर्फ 28 साल की थी वो नरगिस दत्त। और राज कपूर कैंप से ये एक तरह से उनका फाइनल ब्रेकडाउन था, क्योंकि राज कपूर के साथ वो प्रोफेशनली तो जुड़ी हुई थी, रोमांटिक रूप से भी जुड़ी हुई थी, उनके बहुत नज़दीकी संबंध थे। किसी दूसरी बैनर के लिए बहुत कम फिल्में वो किया करती थी। 1955 में चेन्नई में, जिसे पहले मद्रास कहा जाता था, एवीएम स्टूडियो में शूटिंग हो रही थी और वहाँ पर राज कपूर ने दिलचस्पी दिखानी शुरू कर दी थी। पद्मिनी एक एक्ट्रेस थी उनमें, और इन दोनों के बीच जिसे कहते हैं बहुत तगड़ा झगड़ा हुआ था। और तब नरगिस ने ये डिसाइड किया था कि एनफ is enough, और अब वो राज कपूर कैंप से बाहर निकलेंगी और अपने बारे में सोचेंगी। और तब उन्होंने महबूब खान के साथ ये फिल्म साइन की थी।
पर रेहान, ये बहुत ही स्पेशल फिल्म, कई मायनों में स्पेशल फिल्म है, क्योंकि आप जैसा आपने भी बताया कि एक महिला जो 28 साल की थी, अपने करियर में चरम पर थी, और उन्होंने एकदम से एक बूढ़ी औरत का रोल, आज भी, आज की डेट में भी कितनी ही हीरोइनें ये रिस्क कभी नहीं उठाती हैं, उन्होंने 28 साल की उम्र में ये उठाया।
बिल्कुल बिल्कुल।
दूसरा कि आप उस ऐसे वक्त में, ये बहुत पुरानी फिल्म है और ऐसे वक्त में आप एक फिल्म, फीमेल ओरिएंटेड फिल्म बना रहे हैं, तो महबूब खान ने जो ये, ये, ये इतनी स्पेशल फिल्म बनाई, ये उन्हें क्या कहीं से ये प्रेरणा मिली, कोई एक कहानी उन्होंने कभी सुनी थी?
देखिए, महबूब ने इस विषय पर वो पहले फिल्म बना चुके थे। 1940 में खुद महबूब ने एक फिल्म बनाई थी औरत, बिल्कुल यही सब्जेक्ट था उस फिल्म का। ये एक तरह से उसका रीमेक था, इम्प्रोवाइजेशन था 1940 के बाद। और इसका इंस्पिरेशन उन्हें मिला था महबूब खान को। 1937 में हॉलीवुड की एक फिल्म आई थी गुड अर्थ, और ये पर्ल एस बक बहुत मशहूर लेखिका हैं, उन्होंने एक चीनी परिवार के चारों तरफ ये कहानी बुनी थी और इसमें एक माँ की संघर्ष को दिखाया गया बहुत ही सेंसिटिविटी के साथ। और महबूब ने जब ये फिल्म देखी तो उन्होंने ये रियलाइज़ किया कि ये सिर्फ चाइना के लिए रेलेवेंट नहीं है, भारत के लिए भी ये फिल्म रेलेवेंट है। और उनके असिस्टेंट होते थे बाबू भाई मेहता, उन्होंने इंस्पिरेशन लिया मैक्सिम गोर्की की एक बहुत मशहूर नॉवल थी मदर, वहाँ से भी इंस्पिरेशन आया। और इस तरह से गुड अर्थ, मदर और औरत, ये तीनों का कॉम्बिनेशन था। और इसमें एक तरह से भारतीय नारीत्व को सेल्यूलाइट पर पहली बार दिखाया गया था इतनी इंटेंसिटी के साथ।
जी, पर इस बात में कितनी सच्चाई है कि पहले फिल्म दिलीप कुमार करने वाले थे?
नहीं, सच्चाई बिल्कुल फैक्ट है। मतलब दिलीप कुमार को बाकायदा महबूब ने साइन किया था।
दिलचस्प बात यह थी कि राज कपूर के साथ जिस तरह से ये जुड़ी हुई थी वो नहीं चाहते थे कि दिलीप कुमार के साथ कोई फिल्म करें और
हाँ, वो फिर से पॉलिटिक्स।
उस लिहाज से महबूब ने ये कहा कि और अग, अगर वो दिलीप को अगर दिलीप को साइन जिस तरह से उन्होंने किया तो अगर दिलीप ने फिल्म में काम किया होता तो जाहिर है सुनील दत्त ने उस फिल्म में काम नहीं किया होता और सुनील दत्त ने काम नहीं किया होता तो ये इनकी मुलाकात ही नहीं होती और शादी तो खैर दूर की बात है।
सही बात है।
दिलीप ने सजेस्ट किया महबूब को कि जो इनके लड़के का रोल है, बिरजू का रोल है, उसको रीराइट किया जाए, उसको दोबारा से लिखा जाए और वो उनके पति और लड़के दोनों की भूमिका में निभाएं, यानी डबल रोल करें इस फिल्म के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और महबूब कन्विंस हो गए, उन्होंने अपने जो राइटिंग टीम थी उसको निर्देश दिए कि इसी हिसाब से स्क्रिप्ट में परिवर्तन किया जाए और दिलीप कुमार को वो दिया जाए। फिर दिलीप कुमार लंदन चले गए इसके लिए ख़ास तौर से अपनी विग बनवाने इस रोल के लिए, लेकिन जब वो लंदन गए तो इनके जो स्टोरी टीम थी इन्होंने मतलब उनको सेकंड थॉट हुआ और उन्होंने कहा नहीं साहब हमें पुरानी स्टोरी में ज़्यादा दम है, पुरानी स्टोरी में ही जाना चाहिए। और उन्होंने महबूब को मना लिया कि वो जो जो आप परिवर्तन करने की बात सोच रहे थे उसको आप छोड़ दें। तो जब महबूब मान गए और जब दिलीप कुमार वापस आए तो महबूब ने उन्हें रोल ऑफर किया कि नहीं साहब वो डबल रोल तो नहीं हो पाएगा, वही बिरजू वाला रोल आपको मिल सकता है। लेकिन फिर दिलीप कुमार ने कहा कि नहीं साहब उसमें फिर मैं फिट नहीं होऊंगा, और इस तरह से वो ऑप्ट आउट हो गए और वो तकदीर में लिखा था सुनील दत्त के।
हाँ, और बाद में फिर वो शायद पछता पछताते रहे कि <laughs> जो सबसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म फिल्म होने लगती है मदर इंडिया, उसमें उसका वो हिस्सा नहीं बन पाए।
बिल्कुल।
लेकिन सुनील दत्त बन गए और कैसे चीज़ें होती हैं, कंस्पायर होती हैं, तो वही हुआ। तो सुनील दत्त जिन्होंने इसमें नरगिस के बेटे का रोल किया, उसके बारे में बात करते हैं।
देखिए बड़ी मशक्क़त करनी पड़ी महबूब को सुनील दत्त दिलीप कुमार का रिप्लेसमेंट ढूंढने के लिए, और फिर आखिर में उन्होंने ज़ीरो इन किया सुनील दत्त को, और जो कि अपकमिंग एक्टर थे, जूनियर थे खासे नरगिस दत्त से, और वो उस ज़माने में रेडियो सिलोन के लिए काम कर किया करते थे, आरजे थे ये, और उनका काम था तमाम फिल्म स्टारों को इंटरव्यू करना रेडियो के लिए।
हम्म, जी जी जी। अच्छा।
और उन्नीस सौ तिरपन में दो बीघा ज़मीन फिल्म आई थी, उसका जो प्रीमियर हुआ था उसको इन्होंने कंपेयर किया था।
जी।
मंच पर सुनील दत्त थे सफ़ेद सूट पहने हुए, और फिर उन्होंने जो ऑडियंस में बैठे हुए लोग थे उनको धीरे धीरे मंच पर बुलाना शुरू किया और उनसे सवाल पूछने शुरू किए।
अच्छा।
तो ये एस्कॉर्ट करके ले गए थे नरगिस दत्त को। नरगिस दत्त ने भी सफ़ेद साड़ी पहनी हुई थी और चमेली का फूल लगे हुए थे उनके बालों में और वहाँ पर ले जाके इन्होंने सवाल पूछे और उस समय कोई कल्पना भी नहीं कर सकता था कि पाँच सालों में ये दोनों पति पत्नी होंगे एक दूसरे के। और इनको सबसे ज़्यादा जो रिकॉग्निशन मिली थी, जो पहचान मिली थी, बी आर चोपड़ा की एक फ़िल्म थी एक ही रास्ता, और महबूब ने ये फ़िल्म देखी थी और वहाँ से इनके दिमाग में ये छा गए कि भाई इनको लेना है और जिसे कहते हैं रेस्ट इज़ हिस्ट्री.
हम्म, हम्म, हम्म। वाह, क्या इंस्पायरिंग स्टोरी है, मतलब आरजे से एकदम एक्टर। सर रेहान सर, आपने कभी नहीं सोचा फिल्मों में जाने के लिए? <laughs> आप भी बीबीसी रेडियो का इतनी बड़ी आवाज़ रहे हैं, तो आपको भी सोचना चाहिए था वैसे। <laughs> लेकिन हाँ, आप जैसे बता रहे थे कि हाँ ये दोनों मिले भी सेट पे, और वो तो कहाँ इतने जूनियर एक्टर होते थे और नरगिस इतनी सीनियर थी। फिर इस कुछ ऐसा हुआ इस फिल्म के सेट पे कि आग लग गई, और ये कहानी तो बहुत मशहूर है कि सुनील दत्त ने नरगिस जी को बचाया उस आग से, और फिर बस।
जी जी जी, ये असल में महबूब बहुत इनकरेज करते थे अपने एक्टर्स को कि वो दोस्ती हो उनमें, ताकि स्पॉन्टेनिटी आए एक्टिंग में, उन्हें कोई मेहनत नहीं करना पड़े। और ज़्यादातर आउटडोर शूटिंग किया करते थे और मौका देते थे अपने एक्टर्स को एक दूसरे के साथ वक्त बिताने का। तो राजेंद्र कुमार जो दूसरे बेटे बने थे इनके, और सुनील दत्त के साथ बड़ा क्वालिटी टाइम बिताया नरगिस ने। और ये इस तरह की घटना हुई कि एक गुजरात में शूटिंग हो रही थी और पुआल के ढेर में आग लगाई गई थी और मकसद था कि उसमें सुनील दत्त छिपे हुए हैं और वो आग लगने के उससे बाहर निकल कर आए और उनको पकड़ा जा सके। तो ये शूटिंग हो रही थी और एकदम से हवा ने अपना रुख बदला और दूसरी दिशा में वो पुआल जलने जलने लगा और ये पूरी तरह से घिर गई जलती हुई आग से। तो बिल्कुल बिना कोई सेकंड गंवाए सुनील दत्त फौरन दौड़े और उनको वो जलती हुई आग से निकाल कर लाए। और इस प्रयास में इनको भी, ये भी जली थोड़ा बहुत, लेकिन सुनील दत्त ज़्यादा जल गए इस पूरे प्रक्रम।
अच्छा। ओ।
लेकिन उनको, उन्होंने उनकी जान बचा ली, दोनों को अस्पताल में भर्ती किया गया और बाद में नरगिस ने अपनी डायरी में लिखा कि इनको पैथेडीन के इंजेक्शन दिए गए दोनों को ताकि इनका दर्द कम हो, काफ़ी तकलीफ़ में थे। और जो भी कोई इनको देखने आता तो इनका ये सवाल यही होता था कि सुनील कैसे हैं। और जब ये थोड़ा ठीक हुई तो ये उनको देखने गई उनके कमरे में उनके पूरे चेहरे, सीने और हाथ सब में सब जला हुआ था और वो बहुत तकलीफ में थे। तो पूरे दिन उनके साथ रही नरगिस और वहाँ से वो उन्हें नर्स करने लगी, जिस तरह से देखभाल की जाती है। और उनको लगने लगा कि जैसे सुनील उनके उनके हिस्से हैं।
हम्म।
और बाद में उन्होंने अपनी डायरी में लिखा कि they were the best days of her life, उनके जीवन का जब उन्होंने नर्स किया सुनील दत्त को।
हाँ।
और जाहिर है कि इस पूरे प्रकरण में वो दोनों नज़दीक आए और फिर उन्होंने तय किया कि आपस में शादी की जाए।
जी जी। हम नरगिस जी के बारे में तो बात करें, लेकिन सुनील दत्त साहब के बारे में बात करें तो उनके लिए तो ऐसा हो गया कि किसी चीज़ को आप सच्चे दिल से चाहो तो पूरी कायनात आपको उससे मिलाने में लग जाती है। तो वही हुआ सुनील दत्त साहब के साथ। और लेकिन फिर इन लोगों की शादी किस तरह से हुई?
देखिए, और भी एक दो घटनाएँ और भी हुई। सुनील दत्त की एक बहन होती थी, रानी बाली उनका नाम था।
अच्छा।
तो एक दिन ये बहुत निराश, बड़े उदास से बैठे हुए थे, तो इन्होंने नरगिस ने पूछा कि भाई माजरा क्या है, क्यों तुम इतने से? तो उन्होंने बताया कि मेरी बहन को टीबी है। टीबी उस ज़माने में बड़ी बीमारी होती थी, अब आजकल तो इतनी बड़ी बीमारी नहीं मानी जाती। तो ये एकदम से ये फ़ौरन उठी और सुनील दत्त के फ्लैट चली गई और फ्लैट से फिर इन्होंने उनकी बहन को अपने साथ कार में बैठाया और अपने फैमिली डॉक्टर के पास ले गई।
हम्म, हम्म, हम्म।
और वहाँ और फिर जब तक वो ठीक नहीं हो गई, उनका एक बेटा था, उसको वो अपने घर ले आई, ताकि, क्योंकि वो छूत की बीमारी होती थी ट्यूबरकुलोसिस उस ज़माने में। तो और एक दिन की बात है कि नरगिस कुछ ज़्यादा देर तक रुक गई, सुनील दत्त कुछ नहीं, नरगिस कुछ ज़्यादा देर तक रुक गई सुनील दत्त के उसमें। तो ये उनको छोड़ने के लिए कार में गए और रास्ते में इन्होंने प्रपोज किया नरगिस को कि मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ।
अच्छा।
नरगिस ने उस वक्त कोई जवाब नहीं दिया, बिल्कुल चुप रही। और इस बारे में उन्होंने उनकी बहन से बात की, यानी रानी से जिनको वो ले गई थी। और फिर इनकी बहन ने सुनील दत्त को सूचित किया कि भाई एवरीथिंग इज ऑन, मतलब ये।
हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन बड़े उसमें कई मोड़ भी आए। एक रविंद्रनाथ बहुत मशहूर जर्नलिस्ट हुए हैं, उनको उन्होंने इंटरव्यू में कहा था सुनील दत्त ने कि अगर मेरी माँ को ज़रा भी झिझक हुई होती नरगिस को डॉटर इन लॉ स्वीकार करने में, तो मैंने उनसे शादी नहीं की होती। वो अपनी माँ का भी बहुत ध्यान रखते थे। तो उन्होंने इनको मिलवाया गया और इनकी माँ को अंदाज़ा हो गया कि सुनील दत्त बहुत खुश रहेंगे इस महिला के साथ अगर वो शादी करते हैं। तो उन्होंने अपना आशीर्वाद दे दिया और बहुत <laughs> अजीब सी कहानी है शादी की। शादी इन लोगों ने तय किया कि आर्य समाज हॉल में इनकी शादी होगी और दोनों अलग अलग जगह से एक ख़ास टाइम पर वहाँ पहुँचने वाले थे। तो नरगिस आ रही थी और बहुत मैसिव ट्रैफिक जैम रास्ते में मिला क्योंकि पोप आए हुए थे मुंबई की यात्रा पर थे तो उसकी वजह से सारा ट्रैफिक रोक दिया गया और ये कार में बैठी वो मोबाइल फ़ोन का ज़माना नहीं था कि आप फ़ोन करके बता दें कि साहब मुझे देर हो जाएगी। तो ये सोच रही थी कि अब सुनील दत्त वहाँ क्या सोच रहे होंगे कि इन्होंने डिश तो नहीं कर दिया ये तीन और सुनील दत्त वहाँ बैठे उनका इंतज़ार कर रहे हैं और सुनील दत्त भी ये सोच रहे हैं कि अगर मैं जाता हूँ कहीं फ़ोन करने फ़ोन कर नहीं सकते थे क्योंकि वो कार में थी तो और ये बीच में आ गई तो ये कहीं ना सोचे कि सुनील दत्त भाग गए। <laughs> तो साहब ये जी तो अल्टीमेटली आधी रात को जाकर आ, इनकी शादी हुई आधी रात को इंतज़ार करते करते और ये सीक्रेट वेडिंग थी मतलब ये अनाउंस नहीं किया गया क्योंकि उसमें दिक्कत ये थी कि मदर इंडिया कुछ ही आ, महीने पहले या कुछ दिनों पहले रिलीज़ हुई थी और मदर इंडिया में ये दोनों माँ और बेटे का रोल निभा रहे थे और महबूब खान डायरेक्टर थे उनका ये कहना था कि ये जो इमेज है हाँ।
ये एक और फिल्मी सीन हो गया। आधी रात को। हाँ।
और ये जो पता लगेगा जो कि इनकी शादी हो गई और माँ बहन का रोल कर रहे हैं फिल्म में तो इसका फिल्म पर बड़ा प्रतिकूल असर पड़ेगा।
हम्म। जी।
तो उन्होंने कहा कि इसको भाई रैप में रखा जाए। और तब तक Nargis first lady of Indian cinema बन चुकी थी। ये स्ट्रगल कर रहे थे। ये तो बहुत ही अपकमिंग थे और कई लोगों ने बातें भी करना शुरू कर दी कि साहब इन्होंने पैसे के लिए या उसके लिए ना
अच्छा, मतलब मेल्स को भी गोल्ड डिगर कहा जाता था, ऐसा है क्या? हमने तो लड़कियों के बारे में सुना है ऐसा।
उनसे शादी कर ली और लेकिन नरगिस पर कोई असर नहीं हुआ और और तो और इन्होंने सुनील दत्त के लिए करवा चौथ के व्रत रखना शुरू कर दिए जबकि ये मुसलमान थी इन्होंने धर्म परिवर्तन नहीं किया था लेकिन उनके ऑनर में या कहिए उनकी इज्जत में उन्होंने ये जेस्चर दिखाया।
जी। जी। और रेहान, मैं कल ही ये फिल्म देख रही थी, नरगिस जी ने क्या एक्टिंग की है इस फिल्म में, और आप आखिरी सीन तक भी देखें तो इतना मतलब आज भी कितनी ही बार देख लें आप उतनी ही बार रोते हैं इस फिल्म को देखते हुए। मतलब कैसा, क्या जब ये फिल्म रिलीज हुई थी किस तरह का मतलब लोगों में क्या रिएक्शन था इस फिल्म को लेकर?
देखिए ये प्रीमियर हुआ था 25 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को लिबर्टी सिनेमा में और दिन के शो में इन्होंने अपने पूरे परिवार को भेजा नरगिस ने कि भाई देख के आओ और सारे परिवार के लोग और बच्चे गए फिल्म को देखने और ये घर पर इंतज़ार कर रही थी। तो बोली मेरी बिल्कुल सांसें रुकी हुई थी और मैं रिएक्शन देखना चाहती थी। तो जब सब लोग <laughs> घर में घुसे तो इन्होंने नोट किया कि सबकी आंखें भीगी हुई थी, सब मतलब ऐसा लग रहा था कि रो रो से रहे हैं। I S जौहर फ़िल्म थिएटर से बिल्कुल हाँफते हुए इनके घर में पहुँचे और घर में पहुँचते ही उन्होंने अनाउंस किया कि अब आपको फ़िल्मों में काम कर देना, काम करना रोक देना चाहिए। बोले कि अब इसके आगे कुछ करने को है ही नहीं और मतलब अब आपके लिए जीतने के लिए कुछ भी नहीं है।
आप क्या कर पाएँगे सही में? सच में।
महबूब ने नरगिस को अपने घर बुलाया और फिर वहाँ से ये लोग शाम को प्रीमियर के लिए गए उस फिल्म के और नरगिस खुद उन्होंने लिखा अपनी डायरी में कि उनके पैर बिल्कुल ठंडे थे और अंदर ही अंदर वो कांप रही थीं। और जब वो गई हैं वहाँ पे, बाद में सुनील अच्छा सुनील दत्त मौजूद नहीं थे इस प्रीमियर में और उन्होंने सुनील दत्त को ख़त लिखा, एक पत्र लिखा, उसके बाद उसमें पूरा वर्णन है। उसमें उन्होंने बताया कि नवकेतन के लोग इसको शूट कर रहे थे इस पूरे प्रीमियर को और हर कोई तुम्हारे बारे में पूछ रहा था सुनील दत्त के बारे में और लेकिन उन लोगों को पता नहीं था कि तुम मेरे दिल के अंदर हो। <laughs> ये रोमांटिक बातें हो रही थी और पहला ही सीन ओल्ड लेडी का सीन था और वो उन्होंने बताया कि जैसे ही वो सीन आया सारे दर्शक खड़े हो गए, स्टैंडिंग ओवेशन पहले ही सीन से उनको मिला। और इंटरवल में अनवर उनके भाई थे, वो उनके पास आए, वो बोले कि गोल्डी नवकेतन देवानंद के भाई वो चाहते हैं कि वो वो आपके अंदर घुसने का सीन दोबारा से शूट करें। तो ये दोबारा गई वो सीन को शूट करने के लिए। और इन्होंने ये भी लिखा कि तुम अच्छे दिख रहे थे, हालाँकि तुम हमेशा कहते थे कि तुम बहुत ज़्यादा संतुष्ट नहीं हो इस रोल से, बहुत ज़्यादा खुश नहीं दिखाई देते थे, लेकिन तुम बहुत अच्छे लग रहे थे। और मैंने मैं पूरे वक्त तुम्हारे बारे में प्रार्थना करती रही। और एक और बात आपको बताएँ कि नरगिस ने उस ज़माने में गोश्त और अंडे खाना बंद कर दिया था। और वो इनकी शादी से पहले तक कि भाई शादी हो जाए तब मैं ये खाना शुरू करूँ।
भाई क्या
<laughs> और महबूब ने उस रात जो डिनर दिया था वो पूरा नॉन वेजिटेरियन डिनर था, तो नरगिस ने सिर्फ रोटी और अचार खाया उस दिन। <laughs> तो ये
भाई क्या प्रेम है।
नादिरा मशहूर एक्ट्रेस थी, वो आई, उन्होंने उनका हाथ चूमा और कहा कि बहुत बड़ी फिल्म है। और जितने भी एक अच्छी फिल्म के जितने भी एलिमेंट्स हो सकते थे, ट्विस्टिंग प्लॉट, बहुत ज़बरदस्त डायलॉग, गज़ब का म्यूज़िक,
जी बिल्कुल।
ओवरडोज ऑफ इमोशन, ये सारी चीज़ें इस फिल्म थी और इस फिल्म में थी। और जावेद अख्तर ने बाद में एक बहुत ही दिलचस्प टिप्पणी की थी कि भारत की हर फिल्म इस फिल्म से उपजी है।
हम्म। हम्म।
वो उनका कहना ये कि बेस में मदर इंडिया है, बाद में जितनी भी फिल्में बनी, दिल्ली में जब इसका प्रीमियर हुआ तो प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू इस प्रीमियर में मौजूद थे और नरगिस दत्त को पद्मश्री दिया गया। और ऑस्कर के लिए नॉमिनेट की गई फ़िल्म भारत की तरफ़ से ये गई।
ऑस्कर के लिए। हम्म।
ये अलग बात है कि शायद एक वोट से वो ऑस्कर पुरस्कार नहीं जीत के पाई और फिल्म फेयर ने उस साल बेस्ट एक्टिंग का खिताब इनको दिया।
और सोचिए हिंदुस्तानी सिनेमा ने अपनी शुरुआत में, कितनी शुरुआत में इस फ़िल्म के ज़रिए ऑस्कर में कम से कम एंट्री तो पाई, अपना नाम तो कमाया, यही बहुत एक बड़ी बात थी। आ, लेकिन क्या जो फ़िल्म में जितने भी लोग इसमें इन्वॉल्व थे फ़िल्म बनाने में, उनको उनको लग रहा था कि ये फ़िल्म इतनी बड़ी बनेगी?
देखिए, उस समय तक तो ये सबसे बड़ी फ़िल्म मानी जा रही थी। एक या दो साल बाद मुगल आज़म ने ज़रूर, मतलब स्केल के लेवल पे कि उसमें पैसे बहुत खर्च हुए थे और उस ज़माने की बड़ी फ़िल्म थी, लेकिन तब तक तब तक मदर इंडिया सबसे बड़ी फ़िल्म मानी जा रही थी और बहुत इसको दर्शकों ने सराहा, न सिर्फ़ भारत में बल्कि पूरी दुनिया में लोकप्रिय हुई।
राइट। राइट।
ख़ासतौर से ईस्टर्न यूरोप में इसको बहुत पसंद किया गया, रूस में इसको बहुत पसंद किया गया और अभी तक कम से कम भारत की दस सर्वश्रेष्ठ पिक्चरों में तो मानी जाती।
बिल्कुल, और हम इसलिए उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो आज हमें बात यहीं ख़त्म करनी पड़ेगी, लेकिन आपका कोई फेवरेट सीन है इस फ़िल्म से तो ज़रूर हमें कमेंट में बताएँ, क्योंकि अ, मेरे तो बहुत सारे हैं जिनका मैंने एक का ज़िक्र भी किया, तो आप भी ज़रूर बताइए और ये भी बताइए कि रेहान सर को फ़िल्मों में जाना चाहिए था कि नहीं। <laughs> तो अभी के लिए विदा।
नमस्कार।